मुख्यमंत्री जेराम ठाको ने आज चमबा से जिला सोलन में निर्मेत पर्याचन विकास निगम के होटल क्यारी बंगला का वर्च्वल लोकारपन किया इस कारिक्रम के दुरान सोलन में स्वास्थे मंत्री राजीव सेजल भी मौजूद रहे मुखे मंतरी जैराम ठाकूर ने कहा कि केंद्र की स्वादैश योजना के तहट निर्मित इस होटल पर 37 करोड रुपए से अधिकी राशी खर्च की गई है जिसमें 25 करोड रुपे केंद्र जबकी 12 करोड रुपे से अधिकी राशी राजसरकार द्वारा खर्च की गई है मुखे बंचरी ने कहा कि इस होटल के बन जाने से प्रदेश में आने वाले परियाचकों को ठहरने के लिए बेहतर सोविधा मिलेगी मुखे इस बात के हमारे खेतर में और होटल क्यारी वंगला जो हमारा निर्माना धीन था उसका विदी बताथ घाटन करके हम समर्पित कर रहे हैं यह खुशी की बात है कि 2018 में हमने इसको भारत सरकार के हमारे स्वदेश दर्शन जोजना के अंतरगप्त इस कन्वेंशन सेंक्टर को जो है वो इसका काम शुरू किया था और भारत सरकार की बीतिय साहता से आज यह होटल का काम तो है वो पूरा हुआ और उसके बाद आज हम इसका उसलाटन कर रहे हैं